फार्माकोलॉजी का फर्स्ट यूनिट का टॉपिक है routes of drug administration. First year में भी आप पढ़ चुके हो, इसलिए मैं जस्ट इसको सुपरफिशियली रिवाइज कराऊँगा। ये काफी इंपॉर्टेंट है। फार्माकोलॉजी के सेकेंड ईयर में भी पढ़ना है आपको, फार्माकोलॉजी में। ठीक है। रूट मतलब होता है पाथ, रास्ता। Administration मतलब होता है बॉडी में किसी चीज का इंट्रोड्यूस होना, बॉडी के अंदर किसी चीज का जाना, इसको बोलते हैं Administration. ठीक है। Absorption मतलब होता है अवशोषित होना, है ना। फार्माकोलॉजी में हम pharmacokinetics पढ़ते हैं, फार्माकोडायनेमिक्स पढ़ते हैं। pharmacokinetics में हम ये पढ़ते हैं कि बॉडी ड्रग के साथ क्या करती है, और फार्माकोडायनेमिक्स में हम पढ़ते हैं कि ड्रग बॉडी के साथ क्या करती है। तो बॉडी ड्रग के साथ क्या कर सकती है, एडीएमई, ए से absorption, डी से डिस्ट्रीब्यूशन, एम से metabolism और ई से एलिमिनेशन। Absorption मतलब ड्रग का सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाना, ब्लड सर्कुलेशन में जाना, इसको हम बोलते हैं absorption. डिस्ट्रीब्यूशन मतलब बॉडी में ड्रग का डिस्ट्रीब्यूट होना, फैलना, डिफरेंट डिफरेंट कंपार्टमेंट्स में जाना, ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करके ब्रेन में जाना, प्लेसेंटा को क्रॉस करके फीटस तक पहुँचना। ठीक है। और बॉडी के जो डिफरेंट टिश्यूज हैं, डिफरेंट ऑर्गन सिस्टम है, सब में ड्रग डिस्ट्रीब्यूट होती है और इसी को हम ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। फिर उसके बाद ड्रग का metabolism होगा, है ना। इंडिविजुअली इस पे किसी पे भी शॉर्ट नोट लिखने के लिए आ सकता है। ठीक है। Metabolism में भी आपका phase one phase two reactions होते हैं, है ना। आपका एल्काइलेशन होता है, मिथाइलेशन होता है। ड्रग को इस फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है कि ड्रग को बॉडी से इजीली एलिमिनेट किया जा सके, क्योंकि ड्रग यदि बॉडी से एलिमिनेट नहीं होगी तो उसका एक्यूमुलेशन होगा, एक्यूमुलेशन की वजह से टॉक्सिसिटी बॉडी में बढ़ेगी, तो ड्रग के side effects आएँगे। ठीक है। तो Route of Drug Administration का मतलब होता है ड्रग का एक्शन प्रोवाइड करने के लिए बॉडी में जाना, इसको हम बोलते हैं Route of Administration. हर रूट के अपने एडवांटेजेस होते हैं, disadvantages होते हैं। ये कुछ कंडीशंस पे डिपेंड करता है, है ना, कि हमें किस रूट से दवाई देनी है। यदि हमें हंड्रेड परसेंट बायो अवेलेबिलिटी चाहिए तो हम आईवी रूट से ड्रग देंगे, इंट्रावेनस। इसमें ड्रग डायरेक्टली सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाएगा और वेस्ट ऑफ ड्रग भी कम होगा। तो ऐसे ड्रग्स जो काफी एक्सपेंसिव होते हैं, कॉस्टली होते हैं, उनको हम वेस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि जनरली जब हम ओरल रूट से ड्रग लेते हैं तो वो फुल्ली सिस्टमिक सर्कुलेशन में नहीं जाते हैं, लीवर उसको रेजिस्ट करता है। फॉर एग्जाम्पल, हमने ओरल रूट से यदि पैरासीटामोल 500 mg लिया तो हो सकता है कि वो 300 mg blood circulation में जाए और 200 mg लिवर रेजिस्ट करे, तो वो हमारे फीसिस के थ्रू बाहर निकल जाएगा। पर ऐसा हम एक्सपेंसिव ड्रग्स के साथ नहीं कर सकते जो पोटेंट ड्रग्स होते हैं। और कुछ ड्रग्स ऐसे होते हैं जो कि स्टमक से लिए जाने पर बॉडी उनको एज अ प्रोटीन कंसीडर करती है और उनको डिस्ट्रॉय कर देती है। फॉर एग्जाम्पल ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन है, हार्मोनल प्रिपरेशंस हैं, इनके आईवी रूट से या पेरेंटल रूट से ही इनको दिया जाता है, है ना। अदरवाइज ये डिस्ट्रॉय हो जाएँगे, ये अपना एक्शन प्रोवाइड नहीं कर पाएँगे। ठीक है। जैसे कोई पेशेंट है वो कॉमा में है, कोई पेशेंट है वो अनकॉन्शियस है, बेहोश है, तो ऐसे बेहोशी के हालत में हम उसको पेरेंटल रूट से आसानी से दे सकते हैं। लेकिन पेरेंटल रूट थोड़ा सा कॉस्टली होता है है ना। जैसे हमने यदि अ, कोई इंजेक्शन खरीदा, उसका पाँच रुपए का वाइल है, और हमने उसको लगाने के लिए थर्टी रुपीज हमने नर्स को दे दिए, हमने टेन रुपीज का निडल सिरिंज खरीद लिया, तो हमारे फोर्टी रुपीज तो एडिशनली खर्च हो गए, है ना। हमारा जो ड्रग था वो हमें मिल गया पाँच रुपए का, लेकिन उसको बॉडी में इंसर्ट करने के लिए हमने चालीस रुपए खर्च कर दिए, तो एक्सपेंसिव होता है। और स्किल्ड पर्सन ही लगा सकता है है ना। नर्स लगाएगी या तो डॉक्टर लगाएगा, जिसको आता है वही इंजेक्शन लगा सकता है, एक आम इंसान तो नहीं लगा सकता, है ना। जैसे आपका ग्लूटॉइड मसल्स हैं, बटक्स पे होते हैं, आपके डेल्टॉइड मसल्स होते हैं आपके अपर आर्म्स में, है ना। तो वहाँ पर मसल्स में आपको यदि इंट्रामस्कुलर लगाना है तो मसल्स में ही आपको लगाना है, वो आर्टरी और नर्व्स में नहीं लगने चाहिए, है ना। लोगों को साइटिका का प्रॉब्लम हो जाता है जब उनके बटक्स पे गलत जगह इंजेक्शन लगा दिया जाता है, तो उससे उनका वहाँ पर गांठ भी बन सकती है, एब्सिस का फॉर्मेशन हो सकता है। तो ये सारे कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पेशेंट को पड़ सकते हैं। फिर उसकी सिकाई करनी पड़ती है, काफी पेन होता है, इसीलिए आप स्किल्ड पर्सन से ही इंजेक्शन लगाएँ तो ज्यादा बेहतर रहेगा। तो हम अप्रोप्रिएट रूट को चूज करते हैं और ये डिपेंड करता है पेशेंट की सिचुएशंस पर, है ना, कि हम पेशेंट को किस तरह का फॉर्मुलेशन, किस तरह का ड्रग हम उसको दे रहे हैं। ठीक है। तो पेशेंट की फिजिकल कंडीशन कैसी है, वो होश में है नहीं है। जैसे कोई लूनेटिक पेशेंट है जो पागल हो चुका है, तो वो और कॉपरेट नहीं करेगा डॉक्टर के साथ, तो उस केस में उसको हम पेरेंटल देंगे, है ना। इमरजेंसी सिचुएशन है, किसी का एक्सीडेंट हो गया है, तो एक्सीडेंट के केस में हम उसको, उसके बॉडी में हमें दवा का रिस्पॉन्स फास्ट चाहिए, तो हम उस केस में पेरेंटल देंगे, है ना। अब किसी पेशेंट को यदि डायरिया का कंडीशन है, उसको लूज मोशंस लग रहे हैं, उसको वोमिटिंग हो रहा है, अब नीचे से भी उसका ढक्कन खुल गया, ऊपर से भी खुल गया है, उल्टी कर रहा है और लूज मोशंस हो गए हैं, तो हम उसको जीआई ट्रैक से दवाई कैसे दे सकते हैं ओरल रूट से, है ना।
ओरल रूट से जब हम दवाई देंगे तो वो उसकी एलिमेंट्री कैनाल में जाएगा, जीआई ट्रैक्ट में, उसके बाद वो ब्लड में जाएगा। तो ऐसे केस में हम क्या है उसको इंजेक्शंस पेशेंट को देते हैं। पेशेंट की एज पे भी डिपेंड करता है, है ना। जैसे कुछ लोग ऐसे हैं जिनका स्टमक अपसेट रहता है और अ, उनको स्टमक में प्रॉब्लम है, तो उस केस में हम पेरेंटल रूट से देते हैं। और पेरेंटल रूट से देने का एक बेनिफिट ये भी है कि फर्स्ट पास metabolism अवॉइड होता है। अब क्वेश्चन है कि फर्स्ट पास metabolism क्या होता है। जब हम ड्रग ओरल रूट से लेते हैं तो वो फर्स्ट टाइम जब लिवर से होके गुजरता है तो हम उसको फर्स्ट पास metabolism कहते हैं। कुछ ड्रग्स फर्स्ट पास metabolism के बाद डीएक्टिवेट हो जाते हैं, अपना एक्शन नहीं देते, तो ऐसे ड्रग्स को हम हमेशा पेरेंटल रूट से देते हैं। तो यहाँ मैंने आपको कुछ कंडीशंस बताई, इसको आपको ध्यान में रखना है। What are the different factors which impact on the route of administration, physical condition of the patient, chemical property of the drug, emergency condition और रूटीन यूज और पेशेंट का कॉन्शियसनेस और कोई medical condition like diarrhoea, vomiting, age of the patient और फर्स्ट पास metabolism या फर्स्ट पास इफेक्ट। तो ये कुछ कंडीशंस हैं जिनको हमें ध्यान में रखना है। Route of Administration में major four type of routes हैं। इनहेलेशन, जिसमें हम नेजल कैविटी के थ्रू इनहेल करते हैं, अस्थमा के पेशेंट में ये रूट काफी प्रेफर किया जाता है। न्यूबुलाइजर्स आते हैं और अस्थमेटिक पंप्स आते हैं, तो वो नेजल रूट के थ्रू दिए जाते हैं पेशेंट को। ये है आपका इनहेलेशन रूट, ठीक है, जो कि नेजल कैविटी के थ्रू लिया जाता है। इंट्रामस्क्यूलर में हम मसल्स में लगाते हैं। ये देखो आप यहाँ पर शोल्डर के जो मसल्स होते हैं, डेल्टॉइड मसल्स, यहाँ पर हम मसल्स में लगाते हैं इंजेक्शन, ठीक है। और जो ऑयल बेस्ड ऐसे पैरेंटल्स जिनका जो बेस है वो ऑयली है, तो हम उसको हमेशा मसल्स में ही लगाते हैं, ठीक है। और जो इंजेक्शन इंट्रा वेनसली दिए जाते हैं उनको हम इंट्रामस्कुलरली तो दे सकते हैं, लेकिन जो इंजेक्शन इंट्रामस्कुलरली दिए जाते हैं उनको हम इंट्रावेनस नहीं दे सकते, क्योंकि इंट्रावेनस जो इंट्रामस्कुलर जो इंजेक्शन होते हैं इसमें जो व्हीकल होता है वो ऑयल होता है, ऑयल बेस्ड होते हैं ये, ठीक है। यदि कोई आईएम का इंजेक्शन आईवी दे दिया जाए पेशेंट को तो पेशेंट की सडनली डेथ हो सकती है कुछ ही सेकंड में, ठीक है। तो इंजेक्शन काफी रिस्की होता है, इसके साइड इफेक्ट्स काफी फास्ट बॉडी में अपीयर होते हैं, तो काफी केयरफुली इसका यूज किया जाता है, ठीक है। और जहाँ पर भी पेरेंटल रूट के थ्रू दवाई इंसर्ट की जाती है वहाँ पर डॉक्टर स्पिरिट की हेल्प से प्रॉपर क्लीनिंग की जाती है, नहीं तो वहाँ पर एब्सिस का फॉर्मेशन हो सकता है। और कॉटन में डॉक्टर स्पिरिट लेंगे और वहाँ पर प्रॉपर क्लीनिंग करेंगे, सफाई करेंगे, उसके बाद हम फिर इंजेक्शन लगाते हैं, है ना। और इंजेक्शन लगाने के बाद में फिर वहाँ पर कॉटन रख दिया जाता है, ठीक है, जिससे ब्लड के थ्रू कोई भी इन्फेक्शियस पॉजिटिव एजेंट ब्लड के कांटेक्ट में ना आए। तो इन सारी बातों का ध्यान रखा जाता है। उसके बाद पेरेंटरल सक्सेसफुली काम करता है, नहीं तो साइड इफेक्ट सामने आते हैं, है ना। एक होता है टॉपिकल रूट। टॉपिकल रूट में हम चुपड़ने का काम करते हैं, है ना। स्किन पे लोशन लगाएँगे, लिनीमेंट लगाएँगे, क्रीम लगाएँगे। कहीं स्किन पे सुपरफिशियली कोई भी इन्फेक्शन हो गया है, ईचिंग हो रही है, डर्मेटोलॉजिकल मेडिकल कंडीशंस हैं, एक्सिमा है, स्किन सोरासिस है, ये सारी जो है इसमें हम टॉपिकल रूट प्रेफर करते हैं। इसमें बॉडी के किसी लोकलाइज्ड एरिया में ड्रग को अप्लाई किया जाता है, ठीक है। तो ये है आपका टॉपिकल रूट, ठीक है। ये टॉपिकल रूट है, ये इंट्रावेनस रूट है। इंट्रावेनस रूट में क्या है, जो हमारे वेन्स होते हैं, है ना, हमारी बॉडी में जो पाइपलाइंस हैं, ट्यूब्स हैं, वो एक होती है आर्टरी और एक होती है वेन्स। तो जो आर्टरी होती है वो काफी डीप इनसाइड द बॉडी होती है, और जो वेन्स होती हैं वो सुपरफिशियली प्रेजेंट होती हैं, ग्रीन कलर के आप देख सकते हैं। तो ट्यूनिकेटिंग टाइप लगाया जाता है और पेशेंट को थोड़ा सा मुट्ठी बंद करने के लिए कहा जाता है, जिससे उसकी जो वेन्स हैं वो क्लियरली विजिबल हो सके। और फिर उन वेन्स को फाइंड आउट करके उसमें निडल सिरिंज की हेल्प से अंदर मेडिकामेंट्स को डाल दिया जाता है, ठीक है। और जो पैरेंट्रल्स हैं वो स्मॉल वॉल्यूम और लार्ज वॉल्यूम के फॉर्म में अवेलेबल होते हैं। ऐसे पैरेंट्रल्स जो कि मोर देन हंड्रेड एम एल है तो वो भी हम आईवी रूट से दे सकते हैं, ठीक है। जैसे आपका ग्लूकोज का बॉटल है, D D five D ten है, डेक्सट्रोज है है ना। और आपका आरएल है, रिंगर लैक्टेट सॉल्यूशन। तो ये सारे जो ड्रग्स हैं ये हम दे सकते हैं, ठीक है। ग्लूकोज का बॉटल तो आपको लगा ही होगा, यदि डेली लगाना है सात दिन तक पंद्रह दिन तक तो कैन्यूला का इस्तेमाल करते हैं, कैनुला फिक्स कर देते हैं वेन में, और डेली डेली उसी कैनुला से फिर दवाई शरीर में डाली जाती है, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट बायो अवेलेबिलिटी होती है इंट्रावेनस रूट में, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और फोर मेजर रूट आपको पता होने चाहिए। एक होता है इनहेलेशन रूट, एक होता है टॉपिकल रूट, एक होता है ओरल रूट, और एक होता है आपका स्पेशल टाइप का रूट जिसको हम ट्रांसडर्मल पैचेस बोलते हैं। ट्रांसडर्मल पैचेस में क्या है, दवाइयाँ धीरे धीरे बॉडी में रिलीज होती है जब उसकी जरूरत पड़ती है। ये काफी एडवांस्ड टेक्नोलॉजी है। Novel drug delivery system pharmaceutics में आपने पढ़ा होगा तो वहाँ पर ये चीजें आपने पढ़ी होगी। जैसे किसी पेशेंट को रोज हमें इंसुलिन के इंजेक्शन लगाने हैं उसके लंच डिनर के बाद में, तो हम क्या है ट्रांसडर्मल पैचेस फिट कर देते हैं, तो उसकी फिटिंग के बाद में पेशेंट को डेली डेली दवाई लेने की जरूरत नहीं है। टाइमली दवाई बॉडी में रिलीज होगी और पेशेंट तीन चार छह महीने तक उसको कोई दवाई नहीं लेनी है। फिर उसको अपना पैच चेंज करवा लेना है, क्योंकि पैच में से मेडिकामेंट खत्म हो जाएगा। ये नैनो पार्टिकल्स बेस्ड टेक्नोलॉजी होती है है ना, जिसमें ड्रग्स को इनकैप्सुलेट किया जाता है और वो सस्टेन रिलीज और डिलेड रिलीज के थ्रू धीरे धीरे ब्लड सर्कुलेशन में आके अपना एक्शन देती है। सपोजिटरी हमारे बॉडी कैविटीज में यूज करते हैं, जैसे रेक्टल, वेजिनल, इसमें सपोजिटरीज यूज करते हैं। जैसे कोई पाइल्स का पेशेंट है, हेमोरॉइड का पेशेंट है, वहाँ उसकी हीलिंग करनी है, तो लोकलाइज्ड एरिया में सपोजिटरी यूज की जाती है है ना। तो ये मेजर रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है, इनहेलेशन, टॉपिकल, पैरेंट्रल और ओरल। अब हमें पता होना चाहिए कि हम कौन से रूट से कौन सी फॉर्मुलेशंस लेते हैं, है ना। जैसे हम आ, आपका टैबलेट, कैप्सूल, सिरप, है ना, सस्पेंशन, इमल्शन, ये सब हम ओरल रूट से लेंगे, है ना। लेकिन कुछ creams भी है जो इमल्शन के फॉर्म में आती हैं, वो लोकली अप्लाई की, की जाती है। अब टॉपिकल रूट से हम क्या लेंगे? ऑइंटमेंट लगाएँगे, लोशन लगाएँगे, creams लगाएँगे, है ना। और आईवी में सारे पेरेंट्रल्स आ जाएँगे, है ना। पेरेंट्रल आपका सबक्यूटेनियस रूट से भी दिए जाते हैं, कुछ आपके इंट्रामस्कुलर रूट से दिए जाते हैं, कुछ इंट्राथीकल रूट से दिए जाते हैं। तो ये आपके पेरेंटल्स आ जाएँगे, है ना। और एक होता है आपका बॉडी कैविटीज में, जिसको हम इंसफलेशन रूट कहते हैं। इंसफलेशन रूट में क्या है, बॉडी के जो होल्स हैं, कैविटीज हैं, उसमें दवाइयाँ डाली जाती है। और एक होता है आपका ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशंस, जो कि आपकी आँखों में इंस्टिलेशन के थ्रू इंस्टॉल की जाती है। ऐसी दवाइयाँ जो कि आँखों से एसोसिएटेड डिजीज डिसऑर्डर के ट्रीटमेंट मैनेजमेंट में यूज होती है, उनको हम ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशंस कहते हैं, और ये आँखों में इंसर्ट की जाती है। ठीक है? जैसे हमारे कंट्री में लीडिंग कॉज ऑफ ब्लाइंडनेस है मोतियाबिंद। मोतियाबिंद है, कैटरैक्ट है, बहुत सारी आई से एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स है, तो इन्हीं के ट्रीटमेंट में दवाइयाँ यूज की जाती है। आपको ये पढ़ना भी है, ड्रग्स एक्टिंग ऑन आई, है ना। ये मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, इसका लेक्चर मैं आपसे शेयर कर चुका हूँ, चैनल पे डला हुआ है। ये आपका फार्माकोलॉजी का एक पूरा यूनिट है, तो वहाँ पर आपको ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन आप देख सकते हो कौन सी होती है। तो इतने रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है जो कि मेजर मेजरली यूज किए जाते हैं। इनके अपने फायदे नुकसान हैं, वो आपको पता होना चाहिए।
एक होता है आपका sublingual रूट, जिसमें टंग के नीचे ड्रग को रखा जाता है और वहीं से वो एब्जॉर्ब हो जाती है, तो फर्स्ट पास metabolism अवॉइड हो जाता है। रेक्टल रूट में जो एनाल एनस की केनाल होती है उसमें ड्रग्स को रखा जाता है। इनहेलेशन रूट में सूंघ के ड्रग को अंदर लिया जाता है, अस्थमेटिक पंप्स इसका एग्जाम्पल है। ट्रांसडर्मल पैचेस होते हैं। सबक्यूटेनियस रूट का एग्जाम्पल है इंसुलिन का इंजेक्शन। इंट्रामस्कुलर का इंजेक्शन एग्जाम्पल है आपका डाइक्लोफेनेक का इंजेक्शन। ठीक है। और अ, आपका पेनिड्यूरा इंजेक्शन भी इंट्रामस्कुलरली लगाया जाता है। तो ये आपके Route of Administration हो गए। ठीक है। फार्माकोलॉजी के के यदि हम बेसिक्स की बात करें तो इसमें आता है, फार्माकोलॉजी में हम पढ़ते हैं ड्रग्स की स्टडी करते हैं, ड्रग्स के pharmacokinetics और फार्माकोडायनेमिक्स पैरामीटर्स की स्टडी करते हैं। हम ये पढ़ते हैं कि बॉडी में ड्रग कैसे एक्शन देता है, कि कहाँ मेटाबोलाइज हो रहा है, उसके metabolism में कौन से एंजाइम्स शामिल हो रहे हैं, उसका बायोलॉजिकल हाफ लाइफ क्या है, ठीक है, उसका therapeutic इंडेक्स क्या है। किसी भी ड्रग के डेवलपमेंट में फार्माकोलॉजी का काफी इंपॉर्टेंट रोल होता है, प्री क्लिनिकल स्टडीज में और क्लिनिकल स्टडीज में। प्री क्लिनिकल स्टडीज और क्लिनिकल ट्रायल्स में फार्माकोलॉजी का काफी स्कोप होता है। एनिमल टेस्टिंग की जाती है तो उसमें भी फार्माकोलॉजी के पैरामीटर्स की स्टडी की जाती है। किसी भी ड्रग का हमें पता होना चाहिए कि वो बॉडी में कितने समय तक अपना एक्शन देता है। उसके आधार पर हम ड्रग के डोज डिसाइड करते हैं कि कोई ड्रग हमें टीडीएस लेना है, बीडी लेना है, ओडी लेना है। कुछ ड्रग्स ऐसे हैं जो हमारी बॉडी में सात दिन तक रहते हैं, हमारे ब्लड में उनका एक्शन बना रहता है है ना। तो वो दवाइयों के डोज फिर महीने में यदि पेशेंट को देनी है तो सब सपोज चार बार देने पड़ेगा, क्योंकि एक सप्ताह तक रहेगा, है ना। जैसे फ्लूकोनाजोल जो ड्रग है वो सप्ताह में एक या दो ही बार दिया जाता है, क्योंकि उसका biological T half biological half life ज्यादा है, वो ब्लड में लंबे समय तक सस्टेन करता है, तो अपने एक्शन को लंबे समय तक मेंटेन करता है है ना? जैसे ही हम ड्रग को एडमिनिस्टर करते हैं तो ब्लड में उसकी कंसंट्रेशन बढ़ती है और एक ऐसी कंसंट्रेशन आती है कि ड्रग अपना एक्शन देना शुरू करती है। और फिर धीरे धीरे जब ड्रग की कंसंट्रेशन कम होती है तो एक ऐसा पॉइंट आता है जहाँ से ड्रग अपना एक्शन देना बंद कर देती है, क्योंकि ड्रग का एलिमिनेशन बॉडी से होने लगता है। ठीक है। तो एक जो ऐसी ऐसा विंडो मिलता है हमें ग्राफ में जहाँ पर ड्रग अपना एक्शन देती है, हम उसको therapeutic इंडेक्स बोलते हैं। किसी भी ड्रग का therapeutic इंडेक्स यदि नैरो होगा तो उसके साइड इफेक्ट्स की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी। ठीक है।
तो ये होता है आपका therapeutic index. तो ये कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं, जैसे बायो अवेलेबिलिटी क्या होती है, ये भी हमको पता होना चाहिए, है ना। अनचेंज्ड फॉर्म में ड्रग का वो अमाउंट जो सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाके एक्शन प्रोवाइड कर रहा है, उसको हम कहते हैं बायो अवेलेबिलिटी। तो फार्माकोलॉजी में हम ओवरऑल ड्रग की स्टडी करते हैं, ड्रग के एक्शन की, therapeutic विंडो क्या है ड्रग का, ड्रग का डोज क्या है, ड्रग के इंडिकेशंस क्या है, डिफरेंट ड्रग्स की कैटेगरीज के क्लासिफिकेशन हम लोग पढ़ते हैं। हर ड्रग का हमें साइड इफेक्ट्स पता होना चाहिए क्या है, एडवर्स इफेक्ट क्या है, ये सब हमें इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल सिट्राजीन का साइड इफेक्ट क्या है, ड्राउजीनेस, नींद आना। तो उसको खाने के बाद कोई भी हैवी व्हीकल हम नहीं चलाएँगे, कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगे जहाँ हमारे बहुत ज्यादा फोकस की जरूरत हो। तो और और भी एग्जांपल हम देखें, जैसे एंटीबायोटिक्स जो ओरल रूट से लिए जाते हैं तो स्टमक अपसेट हो जाता है, स्टमक का जो इनर लाइनिंग होती है उसकी शेडिंग होने लगती है, ठीक है, इंडाइजेशन का प्रॉब्लम आता है है ना। ड्रग इंटरेक्शन के बारे में हम पढ़ते हैं, जैसे आपको एंटीबायोटिक के साथ एंटासिड नहीं लेना, एंटासिड लोगे तो वह एंटीबायोटिक के absorption को कम करेगा, जिसकी वजह से एंटीबायोटिक का हमें एक्शन ही नहीं मिलेगा। सिनर्जिज्म क्या होता है, जब द, जब हम दो दवाइयों को कॉम्बिनेशन में देते हैं तो उनका ज्यादा बेहतर इफेक्ट हमारी बॉडी में आता है। प्लेसिबो इफेक्ट क्या होता है, प्लेसिबो इफेक्ट क्या है, साइकोलॉजिकली पेशेंट की बीमारी को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। इसमें कोई एपीआई एक्टिव pharmaceutical ingredient नहीं होता है, ये केवल शुगर पिल्स होती हैं जो कि पेशेंट को दी जाती है, उसको यकीन दिलाया जाता है कि उसकी बीमारी इनसे ठीक हो जाएगी। तो ये सारी टर्मिनोलॉजीज हमारी क्लियर होना चाहिए, ठीक है। फार्माकोलॉजी की यदि कोई डेफिनेशन पूछे तो pharmacology is the study of drugs. Pharmacon means होता है ड्रग, लोगन्स मीन्स होता है स्टडी। तो ड्रग की स्टडी, ड्रग के कैरेक्टरिस्टिक्स, ड्रग की जो पैरामीटर्स होते हैं उनकी स्टडी को हम फार्माकोलॉजी कहते हैं। फार्माकोडायनेमिक्स और pharmacokinetics. सोर्स ऑफ ड्रग हमें पढ़ना है फार्माकोलॉजी में कि ड्रग्स हमें कहाँ से मिलती है, एनिमल से मिलती है, प्लांट से मिलती है, मेराइन सोर्सेज से मिलती है। मेजर सोर्स आपका प्लांट के सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होते हैं, जैसे एल्केलॉइड्स हैं, सपोनिन्स हैं, ट्राइटरपेनॉइड्स हैं, एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड्स हैं, है ना। ग्लाइकोसाइड्स के भी टाइप्स होते हैं, एल्केलॉइड के भी टाइप होते हैं। ग्लाइकोसाइड में कार्बोहाइड्रेट शुगर मोइटी प्रेजेंट रहती है, और आपका जो एल्केलॉइड्स है उसमें नाइट्रोजनस बेसिस प्रेजेंट होते हैं केमिकली यदि हम देखें तो। तो ये सब हम पढ़ते हैं, है ना। दवाई व्यक्ति कब खाता है, जब उसको बीमारी अ, उसको ठीक करनी है, या किसी कोई जख्म हो गया है, कोई फोड़ा है, उसको हील करना है, तो उस केस में फिर वो हीलिंग के लिए या क्योर के लिए या किसी भी डिजीज के अ, जो सिम्टम्स है, लक्षण आ रहे हैं, वो लक्षणों को कम करने के लिए दवाई का उपयोग करता है, या कोई प्रिवेंटिव एक्शन लेने के लिए, बचने के लिए भी लोग दवाई खाते हैं कि भाई दवाई खा ली तो ये नहीं होगा। इसका एग्जाम्पल है वैक्सीन।
है ना। और किसी भी डेफिशिएंसी को यदि बॉडी में फुलफिल करना है, विटामिन हुआ, प्रोटीन, कार्ब्स और मिनरल्स, इनकी डेफिशिएंसी की वजह से भी डिजीजेस, डिसऑर्डर, इन्फेक्शंस हो सकते हैं, तो उसको ओवरकम करने के लिए हम दवाइयाँ खाते हैं। पेशेंट का कंफर्ट लेवल मेंटेन रखने के लिए, है ना। किस दवाइयाँ अलग अलग तरीकों से काम करती है। कुछ दवाइयाँ आपका फिजिकल एक्शन देती हैं, कुछ केमिकल एक्शन देती हैं, कुछ एंजाइमेटिक एक्शन देती हैं, कुछ दवाइयाँ रिसेप्टार के थ्रू अपना एक्शन देती हैं। फोर टाइप के रिसेप्टार्स हमारी बॉडी में होते हैं। GPCR, G protein coupled receptor, एक होता है आपका न्यूक्लियर रिसेप्टार जिससे स्टेरॉइडल ड्रग्स बाइंड करते हैं, ये सेल के न्यूक्लियस पे प्रेजेंट होता है है ना। और एंजाइमेटिक एक्शन में ड्रग्स एंजाइम को इनिबिट करती हैं। फॉर एग्जांपल आपका एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनिबिटर्स हैं, है ना। किसी भी एंजाइम की एक्टिविटी को यदि हम कम कर देंगे तो उसकी वजह से जो बायो बायोलॉजिकल पाथवे आगे बढ़ रहा है उसको हम रोक सकते हैं, और वो पाथवे यदि आगे नहीं बढ़ेगा तो उसका फाइनल प्रोडक्ट नहीं बढ़ेगा, है ना। एंजाइमेटिक एक्शन के थ्रू कौन से ड्रग्स एक्शन देते हैं? NSAIDs, non steroidal anti inflammatory drugs, ये कॉक्स एंजाइम की एक्टिविटी को इनिबिट करते हैं जिससे कि पेन मीडिएटर्स नहीं बनते, है ना, ऑटोकॉइड्स नहीं बनते, जिस वजह से पेन का सेंसेशन नहीं होता है। तो यही सब हम फार्माकोलॉजी में स्टडी करते हैं, है ना। सीएनएस को स्टिमुलेट करने वाले ड्रग्स के नाम क्या है? कैफीन, जो कि कॉफी में प्रेजेंट होता है, ये सीएनएस को स्टिमुलेट करता है। और सीएनएस को डिप्रेस करने वाले ड्रग्स के नाम क्या है? सेडेटिव हिप्नोटिक्स, इसमें अल्प्राजोलम और मीडाजोलम और आपका डाइजेपाम, ये सारे ड्रग्स आते हैं। ठीक है, ये सेडेटिव हिप्नोटिक्स की कैटेगरी में आते हैं। फिजिकल एक्शन का एग्जाम्पल क्या है? लग्जेटिव, है ना, कैस्टर ऑयल, एडल्ट डोज है 15 टू 20 एमएल, पेट साफ करने के लिए यूज किया जाता है, है ना। और आपका कुछ ऐसे होते हैं जो कि एंटागोनिस्ट की तरह काम करते हैं, कुछ एगोनिस्ट की तरह काम करते हैं, है ना। एंटागोनिस्ट का एग्जाम्पल है आपका एंटीहिस्टामिन ड्रग्स, जो कि एंटी एलर्जिक ड्रग्स का एग्जाम्पल है, एलर्जी के सप्रेशन में यूज की जाती है। एलर्जी का एग्जाम्पल क्या है? स्नीजिंग हो रही है, कफिंग हो रही है, और आई से फ्लूट के सिक्रीशंस हो रहे हैं, नेजल सिक्रीशंस को रोकने के लिए, या बॉडी में कहीं ईचिंग हो रही है, रेडनेस आ गई है, इसके लिए आपने देखा होगा एविल का इंजेक्शन लगाते हैं। एंटी एलर्जिक होता है एविल का इंजेक्शन, ठीक है। तो एलर्जी को कम करता है ये। तो कैसे कम करता है ये? बायोमोलिक्यूल्स की एक्टिविटी को ब्लॉक कर देता है जो हमारी बॉडी में एलर्जी कॉज करते हैं। जैसे एलर्जिक कंडीशन में हिस्टामिन रिलीज होता है और वो अपने एच वन रिसेप्टार से जब बाइंड होगा तो एलर्जी कॉज करेगा। तो हम उसके एंटागोनिस्ट दे देते हैं। एंटागोनिस्ट मतलब ये रिसेप्टार के प्रति एफिनिटी तो रखेंगे, बाइंडिंग तो होगी, बाइंड तो करेंगे, लेकिन अपना अपना एक्शन नहीं देंगे। मतलब इंट्रेंसिक एक्टिविटी नहीं होगी, केवल एफिनिटी होगी, बाइंडिंग होगी बस। तो एंटीहिस्टामिन का एग्जाम्पल है आपका सिट्राजीन, है ना। लिवोसिट्राजीन ड्रग आपने कॉमनली यूज किया होगा। फिजिकल एक्शन का एग्जाम्पल है आपका चारकोल। किसी पेशेंट ने यदि पॉइजनिंग हो गई है उसको, या पॉइजनिंग उसने ओरल रूट से ले लिया है है ना, सल्फास खाने की कोशिश की है, तो हम चारकोल का घोल पिला देंगे तो उसके स्टमक के अंदर की जो लाइनिंग है उस पर कवरिंग का फॉर्मेशन होगा और उसके ब्लड में वो जहर नहीं जाएगा, तो पेशेंट बच सकता है है ना। तो ये दवाई के काम करने के तरीके हैं, है ना। एंजाइमेटिक एक्शन रिसेप्टार के थ्रू, सीएनएस स्टिमुलेशन, सीएनएस को सप्रेस करना, है ना। और एंड- आपका एंटागोनिस्टिक एक्शन है, एगोनिस्टिक एक्शन है। एगोनिस्टिक एक्शन में क्या होता है, जैसे डोपामीन की डेफिशिएंसी हो गई तो पार्किंसंस हो जाता है। पार्किंसंस में डोपामीन के ही जैसा दिखने वाला हम उसका एनालॉग देते हैं, लीवोडोपा कार्बिडोपा, है ना। और फिर ये ड्रग्स हमारी बॉडी में जाके उस रिसेप्टार से डोपामीन की जगह बाइंड करते हैं और एगोनिस्टिक इफेक्ट देते हैं। तो इस तरह से दवाइयाँ बॉडी में काम करती हैं, है ना। और दवाइयाँ जब हम खाते हैं तो दवाइयों के मेन एक्शन के साथ कुछ साइड इफेक्ट्स भी आते हैं, जैसे माउथ में ड्राइनेस होती है, भूख नहीं लगती, नींद नहीं आती, है ना। तो ये दवाई के कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं। जैसे कैंसर की दवाई जब पेशेंट खाता है तो उसके बाल झड़ने लगते हैं, उसको एलोपेसिया हो जाता है, गंजापन हो जाता है। तो ये दवाई का साइड इफेक्ट है, ठीक है। तो और दवाइयों के एडवर्स इफेक्ट वो होते हैं जो साइड इफेक्ट से ज्यादा खतरनाक होते हैं, उनको हम एडवर्स इफेक्ट कहते हैं। और हर हर दवाई का हमको साइड इफेक्ट तो पता हो ना हो ठीक है, लेकिन एडवर्स इफेक्ट जरूर पता होना चाहिए, क्योंकि एडवर्स एक्शन काफी हार्म पहुंचाता है पेशेंट को, है ना। आइडियोसिंक्रेसी क्या होती है? ये unusual unexpected reaction of drug होता है किसी पर्टिकुलर पेशेंट में, है ना। जैसे किसी ड्रग को कंज्यूम करने के बाद पेशेंट में पेशेंट में एक्सेस एक्साइटमेंट हो रहा है, तो उसको हम आइडियोसिंक्रेसी कहते हैं, है ना। लैट्रोजेनिक इफेक्ट क्या होता है? लैट्रोजेनिक इफेक्ट होता है ये ड्रग के ओवरडोज की वजह से होता है, जिसकी वजह से पेशेंट में अनयूजुअल रिस्पॉन्सेज आते हैं, या मेडिकेशन एरर की वजह से होता है, ये डॉक्टर की लापरवाही की वजह से भी हो सकता है, इसको हम लैट्रोजेनिक इफेक्ट कहते हैं। टेराटोजेनिक इफेक्ट क्या होता है? The harmful effect of drug on the foetus, इसको हम कहते हैं टेराटोजेनिक इफेक्ट। प्लेसेंटा को क्रॉस करके जो ड्रग्स फीटस तक जाती हैं वो उसको डैमेज करती हैं, उसको हार्म पहुंचाती हैं, क्योंकि फीटस के जो ऑर्गन होते हैं वो डेवलपिंग फेज में होते हैं और वो ड्रग को मेटाबोलाइज नहीं कर पाएँगे, तो उसको हार्म पहुँचता है।
सिनर्जिज्म होता है यदि हम दो ड्रग को कॉम्बिनेशन में दे तो उनका जो नेट इफेक्ट है, उस उनका जो इंडिविजुअल इफेक्ट का जो एडिशन है उससे भी ज्यादा इफेक्ट आना, ये सिनर्जिज्म कहलाता है। इसलिए ड्रग्स हमेशा कॉम्बिनेशन में दी जाती हैं। एक ड्रग्स दूसरे ड्रग के साइड इफेक्ट को कम कर सकती हैं, एक ड्रग दूसरे ड्रग के absorption को बढ़ा सकती हैं। इसका एग्जाम्पल है आयरन टैबलेट के साथ में विटामिन सी का देना, या कैल्शियम मिनरल के साथ में विटामिन डी का देना। डी स्मॉल इंटेस्टाइन में कैल्शियम के absorption को बढ़ाता है, और विटामिन सी यदि हम आयरन के साथ देंगे तो आयरन का absorption बढ़ जाएगा, absorption बढ़ जाएगा, बायो अवेलेबिलिटी बढ़ जाएगी, बायो अवेलेबिलिटी बढ़ जाएगी तो ज़्यादा बेटर एक्शन हमें मिलेगा। तो हमने ये थोड़ा फार्माकोलॉजी का आज रिवाइज किया है, नेक्स्ट क्लास में हम आगे देखेंगे। आज के लिए इतना काफ़ी है, आप इसको थोड़ा पढ़ के नोट्स बना लीजिएगा। ठीक है बेटा?
Yes sir.
Hello, okay है ना, कल मिलते हैं, बाय।
Thank you sir.